आज हम सीखेंगे कि अनारस को सबसे आसान तरीके से कैसे काटा और छिला जाता है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले अनारस के ऊपर वाले भाग को काट दिया है। दोस्तों, क्या होता है कि कई बार हम मार्केट से कई चीज़ें लेकर तो आते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता है कि इसे कैसे काटें, कैसे छीलें और इसे कैसे खाया जाए। अब मैंने इसके निचले वाले भाग को भी काट के हटा दिया है। अब हम इसे बीच में से काट लेंगे। इसे बीच में से काटने के बाद मैंने इसे दोबारा से आधा आधा काट लिया है। तो जिनको अनारस पहले से छीलना काटना आता है, उनके लिए तो ठीक है, लेकिन जो नहीं जानते हैं, जिन्होंने कभी अनारस को नहीं काटा है, वो ये वीडियो ज़रूर देखें। इसके बाद हमें इसके पीसेस को दोबारा आधा आधा काट देना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके पास अनारस के आठ टुकड़े हो जाएँगे। अब हम इसके बीच वाले भाग को इस तरीके से लंबाई में काट कर हटा देंगे। ये वाला हिस्सा जो है वो थोड़ा हार्ड होता है और खाने में अच्छा नहीं लगता है, इसलिए हमें इसे हटाना ज़रूरी है। अब इसके बाद हमें इसके छिलके को हटा लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। इसके छिलके को हटाने के बाद हमें इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेने हैं। तो यहाँ पे इसके छोटे पीसेस करने के बाद मैंने इसे प्लेट में सजा लिया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च और ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।